जै सिया राम दोस्तों जै बचरंग बली की और दोस्तों आप सभी को हनुमान जैनती की ठेर सारी सुब कामने तो दोस्तों देखो पुर्निमा के दिन चैत माक्स में जो पुर्निमा आती है उसी दिन हनुमान जैनती मनाई जाती है और कैसे उसकी पूझा विधी है वो ही सरल विधी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी और कोई भी मनोकाम ना हो दोस्तों उसकी पूर्थी के लिए हमें कैसे हनुमान जरम दिन पे कैसे अपना पूझा करनी है तो दोस्तो सबसे पहले जिस जगे पे हमने पूजा करनी है वहां पे हमने साफ सफाई कर लेने और चोकी लगा लेनी है चोकी पे दोस्तो देखो हमें लाल वस्तर या पीले वस्तर बिचा देना है अब इसके बाद में दोस्तों देखो हम अगनेश जी की पूजा हमने अवश्य करनी है क्योंकि बिना अगनेश जी के आमारी पूजा धूरी है तो उसी के साथ में हमने राम जी की तस्वीर भी लेनी है और अगर हनुमान जी के साथ में राम जी की तस्वीर हो तो अलग से ले अब हनुमान चालिस सा भी ले सकते हो या फिर अगर ना हो तो कोई बात नहीं है तो दोस्तों उसके बाद में भाव सवरूप हम सबको इसनान करा देंगे और यह जो हमने अपना तैयारी पहले से ही करके रखनी है क्योंकि पूजा में अगर कुछ भी समान इदर उधर रह जा तो इस तरीके से दोस्तों सबसे पहले हमने अपने अपने रामजी Yoshi हनुमान जी गणेजी कि स्थापना कर लिये और उसके बाद में अख्षत या फूल हाथ में लेके अपनी मनो कामना पूर्ती के लिए हनुमान जी से प्रातना करनी है राम जी से प्रातना करनी है और बाद में अक्षत है या फूल है वो उनके चन्नों में समर्पित कर देना है और बिल्कुल सरलविधी दोस्तों मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी अब दोस्तों उसके बाद में हमें देसी गी का दिया प्रजलित कर लेना है और अगर देसी गी का ना हो तो आप चमेली का तेल या फिर तिली का तेल से भी दीपक प्रजलित कर सकते हो अब उसके बाद में दोस्तों हम लोग वस्त्र सवरूप कलावा समर्पित करेंगे तो जो सुन्दरकांट के हमने बुक रखे है उसको भी हम वस्त्र सवरूप कलावा समर्पित करेंगे गनेश जी को भी और हनुमान जी को भी और अगर दोस्तों जनेव हो तो जनेव हमें अवश्य समर्पित करना है और अगर जनेव ना हों तो कोई बात नहीं है वस्तर साग्रूप खलावा भी समरपित कर सकते हो और अगर चोला समरपित कर रहे हो, तो अपने घर के किसी भी बेटे से या फिर अपने हड़ास्मेंट से आप चोला समरपित कराए तो वो ही हम समर्पित करेंगे और हमने सब को तिलग समर्पित कर दिया है अब इसके बाद में दोस्तो हमने फूल समर्पित कर देना है तो अगर फूल मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है नहीं मिले तो कोई बात नहीं और अगर हो तो फूल समर्पित करना अवश्य है दोस हमारे शूमान जी कुछ गुडशनेरा और reproduction बोखत ही प्रीय हैं। जो कि भाँवर मने की पूज़ा कोई बी भी हो हनमान जी की तो हमें बनाद चूर्मा गुठा का भूग लगाएंगे। और कोई भी रितुफल लो तो गणे जी सारे दईदिवता को जिसको भी आमने भोग लगाना है कोई भी रितुफल आपके ला भी ले सकते हो या कोई भी फ्रूट वो आप ले सकते हो ड्राइफूट भी चड़ा सकते हो तो ऐसा कुछ नहीं है जो आपके पास हो आपको हमारे बजरंग बली सिरी राम आवस्य पूरी करते हैं तो दोस्तों अब हाद में फूल लेके और या अक्षत लेके आप सुन्दरकांट का पाठ करना चाहते हैं तो सुन्दरकांट का पाठ करिए हनुमान चालिसा का पाठ करिए तो ये हमें जिस दिन अपना जैसे हनुमा किसे करते हैं और हमें सुन्दरकांट का या हनुमान चालिसा का पाठ अवश्य करना होता है तो बस फिर उसके भाद में हमने सबसे पहले फिर गणी जी की आरती करनी है फिर अपने हनुमान जी की आरती करनी है और हाथ जोड के पूजा में कोई भी कमी रही हो उसके लिए प् कि युद्स दे हमारे पूजा缀्ट कीन keto किसी भी घर में किसीमी को देढ़ी ब्चे को देना है। तो इस तरही के से हमने मैं पूजासंपन किया है। आप में आपा धिरना कर वो again